अगले दिन जतीन जल्दी से तैयार होकर प्रोजेक्ट की फ़ाइल लेकर सरकारी दफ्तर में पहुँच जाता है। वहाँ पर वो इंतज़ार करने के बाद इंजीनियर के कैबिन में पहुँचता है। फिर जतिन बोलता है, सर, ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट देखिए। हमसे अच्छा बिल्डिंग कोई नहीं बना सकता। एक बार देख तो लीजिए सर। तभी वो गौर से देखता है, अरे, ये तो उसका दोस्त रवि था। उसे देखकर जतिन बहुत खुश हो जाता है। रवि भी सीट से उठकर उसको गले लगा लेता है। जतिन कहता है, अब तो मुझे कोई चिंता नहीं है। तू तो मेरा सारा काम आराम से कर देगा। ये सुनकर रवि कहता है, जतिन, ये प्रोजेक्ट मैं तेरी कंपनी को नहीं दे सकता हूँ, क्योंकि तेरी कंपनी ने जो बेईमानी से गलत जगह बिल्डिंग बनाई थी, उससे तुम्हारा रेपुटेशन खराब हो चुका है। मैं तो क्या इस शहर में तुम्हें कोई भी प्रोजेक्ट नहीं मिलेगा। ये सुनकर जतीन रवि का पैर पकड़ लेता है। यार ऐसा मत बोल यार, मैं सड़क पर आ जाऊँगा। तुम्हें देखकर मुझे एक उम्मीद सी बन गई थी। अगर ये प्रोजेक्ट मुझे नहीं मिलता है तो मैं बर्बाद हो जाऊँगा यार। बात को समझने की कोशिश कर। रवि जतीन से कहता है, चल मेरे साथ। वो जतीन को लेकर उसी स्कूल के सामने पहुँच जाता है, जहाँ पर बचपन में उन लोग पढ़ा करते थे। वहाँ जाकर रवि कहता है, पहचानता है इस औरत को, जिसे तूने कभी भीख नहीं दी, हमेशा फटकारते हुए उसे जाता था। मैंने इसकी थोड़ी सी मदद की और आज ये दुकान पर सामान बेचकर अपनी रोजी रोटी चला रही है। कोई मजबूरी में ही भीख माँगता है तो हमें उसका मज़ाक नहीं उड़ाना चाहिए। आज देख, भीख तो तू भी मुझसे मांग रहा है। इसमें और तुझमें फिर क्या फ़र्क रह गया? मैं तुझे नीचा नहीं दिखा रहा, तूने सिर्फ़ पैसे ही कमाए हैं, दुआएँ नहीं। अगर दुआ लेता तो आज तू किसी और जगह पर हो, और जो पैसा को तूने कमाया आज तो वो भी तेरे पास नहीं है। जिस पैसे पर तू घमंड कर रहा था आज उसी ने तुझे बर्बाद कर दिया है। मोरल ऑफ़ द story, हमारे पास जो चीज़ है हमें उस पर कभी घमंड नहीं करना चाहिए। जितनी हो सके हमारी सक्षमता के अनुसार हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए।